Rule No. 4 अगर वाक्य में कितने या कितना आधी सब्दा आ जाए तो सबसे पहले How Many या How Much का प्रियोग करते हैं Sentence Structure How Many या How Much प्लस नाउन प्लस कैन कुड प्लस अबजेक्ट प्लस वीवन प्लस अबजेक्ट Example, कितने बच्चे स्कूल जा सकते हैं How Many Children Can Go To School आप कितना अधिक पानी पी सकते थे How Much Water Could You Drink Rule No. 5 अगर वाक्य में कौन सा, कौन सी, कौन से आधी सब्द आ जाएं तो हम सबसे पहले Which लिखते हैं Sentence Structure Which प्लस नाउन, प्लस हवी, प्लस अबजेक्ट, प्लस वीवन, प्लस अबजेक्ट Example, तुम कौन सा फल खा सकते हो Which fruit can you eat वह कौन सी पुस्तक पढ़ सकता था Which book could he read Rule No. 6 अगर वाक्य में किस का, किस की, किस के आधी सब्द आ जाएं तो सबसे पहले Which लिखते हैं Sentence Structure Which प्लस नाउन, प्लस हवी, प्लस सब्जेक्ट, प्लस वीवन, प्लस अबजेक्ट Example, किसान किस का खेद चोत सकता था Which field could farmer blow Next Example, हम किस का फोन खरीद सकते हैं Whose phone can we buy Rule No. 7 अगर वाक्य में किसे नामक शब्द आ जाएं तो सबसे पहले whom लिखते हैं Sentence Structure Whom, प्लस हवी, प्लस सब्जेक्ट, प्लस वीवन, प्लस अबजेक्ट Example, पिता जी अंग्रेजी किसे पढ़ा सकते थे Whom could father teach English Mohan किसे बचा सकता है Whom can Mohan save Rule No. 8 अगर वाक्य में किस में या किस पर आदिस सब्द आ जाएं तो सबसे पहले in which या on which लिखते हैं Sentence Structure In which या on which Plus हवी, प्लस अबजेक्ट, प्लस वीवन, प्लस अबजेक्ट Example, वे किस शहर में रह सकते हैं In which city can they live Share किस गुफा में सो सकता था In which के यो कुड लॉयन स्लीप बच्चा किस विस्तर पर सो सकता है On which bed can child sleep वा किस सिविसे पर निबंद लिख सकता था On which topic could he write an essay Like, Share and Subscribe My YouTube Channel Thank you